हाय गाइज, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार एसएससी के बारे एग्ज़ाम के बारे में, क्योंकि बिहार एसएससी के मेंस का एग्ज़ाम होना है जिसका फॉर्म अभी भरा जा रहा था। और बिहार एसएससी यानी बिहार कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से, बिहार के एसएससी आयोग की तरफ से एक नोटिफिकेशन 29 मई के दिन आया हुआ है। 29 मई के दिन नोटिफिकेशन जो आया है उसी के बारे में देखेंगे और इसमें हम देखेंगे कि इस नोटिफिकेशन में क्या बात कहा गया है आयोग की तरफ से और एग्ज़ाम से रिलेटेड क्या बात कहा गया है, ये हम देखेंगे आज इसमें। तो आइए इसे शुरू करते हैं और देखते हैं। लेकिन इससे पहले मैं बता दूं कि आप अगर इस वीडियो पे अगर इस वीडियो को देख रहे हैं और आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो लगातार बेसिस पे लाते रहते हैं। साथ ही अगर आप मेरे बिहार एसएससी पे कटअप और, और तमाम नॉलेज पे बनाए गए वीडियो को नहीं देखे हैं तो हमने एक्सपेक्टेड कट ऑफ का एक वीडियो बनाया हुआ है जिसे आप जा कर के देख सकते हैं मेरे चैनल में, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, डायरेक्ट वहां से भी देख सकते हैं। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या लेटेस्ट नोटिफिकेशन बिहार एसएससी के आयोग की तरफ से आया हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिख रहा होगा उनतीस मई, फिर उनतीस यहाँ पे डेट गलत लिख दिया गया है, ये बिहार आयोग की तरफ से गलती किया गया है, यहाँ पे उनतीस पाँच होगा। इसको, इस नोटिस को देख लेते हैं, यहाँ पे क्या लिखा गया, इंपॉर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग एडवर्टाइजमेंट, जो इंटर लेवल एग्जाम का मेंस का यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट है एग्जाम को लेकर, उसी के बारे में यहाँ पे दिया गया है। तो इसे ओपन करते हैं और देखते हैं क्या है। आइए हम इसे क्लिक करते हैं और ओपन करते हैं। देखिए यहाँ पे पीडीएफ है, पीडीएफ को डाउनलोड करते हैं। पीडीएफ यहाँ पे ओपन कर रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ यहाँ पे खुल चुका है, पीडीएफ ओपन हो चुका है। इस पीडीएफ की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ में यहाँ पे पटना लिखा है, दिनांक भी लिखा गया है, दिनांक 29 मई के दिन का यह पब्लिश किया गया नोटिस है। अब इस पे क्या है, इस विज्ञापन इंटर स्तरीय एग्जाम्स के संबंधित क्या बात कहा गया इसको देखते हैं। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं विज्ञापन संख्या इतना, जो बिहार एसएससी के इंटर लेवल के एक विज्ञापन आया था, एडवर्टाइजमेंट आया था 2014 में, उसके बारे में लिखा गया है। वही लिखा गया है जो प्रारंभिक परीक्षा प्रतियोगिता परीक्षा 2014 में आयोग योग्य पाए गए अभ्यर्थियों से मुख्य परीक्षा के लिए ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि जो थी उनतीस पाँच को रखा गया था। अर्थात यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो डेट रखा गया था मेंस एग्ज़ाम को अप्लाई करने के बारे में, जो यहाँ पे अंतिम तिथि रखा रखी गई थी परीक्षा शुल्क की, वो उनतीस पाँच को रखी गई है तथा ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि इकतीस मई तक रखा गया था। लेकिन बात करें यहाँ पे कोरोना वायरस की बात, यहाँ पे भी वर्तमान में कोरोना वायरस चल रहा है बड़ी तेज़ी से, यहाँ पे कोरोना वायरस का स्प्रेड हो रहा है। तो कोरोना वायरस यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार द्वारा लॉकडाउन घोषित किया गया है। अब यहाँ पे आप सब जानते हैं कि लॉकडाउन इकतीस मई तक यहाँ पे लग चुका है, लेकिन अभी आगे आने वाले दिनों में अभी लॉकडाउन और चौदह दिन पंद्रह दिन के लिए बढ़ाया जा रहा है। इसी को यहाँ पे ध्यान में रखते हुए लॉकडाउन के मद्देनज़र अभ्यर्थियों के व्यापक हित में ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की तिथि जो पहले उनतीस पाँच दो हज़ार बीस था, उनतीस मई तक जो परीक्षा शुल्क जमा करने का अंतिम तिथि रखा गया था, उस वहाँ पे बढ़ा करके तेरह जून कर दिया गया है, अर्थात डेट को बढ़ा दिया गया है फिर से। साथ ही जो ऑनलाइन आवेदन करने का अंतिम तिथि इकतीस पाँच को था उसे बढ़ा करके पंद्रह जून कर दिया गया है। निर्धारित के मतलब ये यहाँ पे फिक्स कर दिया गया, डेट को बढ़ा दिया गया है लॉकडाउन को मद्देनजर रखते हुए। और बात क्या किया गया है यहाँ पे, और कुछ ज़्यादा नहीं कहा गया है, लेकिन यही इन्फॉर्मेशन आज यहाँ पे इस वीडियो में था। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पिछले वीडियो में जिसमें हमने बताया था कि कब तक यहाँ पे डेट आ सकता है और कब तक यहाँ पे और कुछ यहाँ पे जो कट ऑफ हो गया, एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो गया, या फिर प्रिपरेशन स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए, हमने पिछले वीडियो में बताया था, उसे आप जा कर के देख सकते हैं और अपने प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही वीडियो में। Thank you friends.